नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं BTV बरेली। दर्शकों, आज हम आपको सुपरस्टार सलमान खान की Film Tiger 3 और उसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताएंगे। मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनी film Tiger 3 box office पर बहुत अच्छी कमाई कर रही है। ये फिल्म 12 नवंबर रविवार को दिवाली के दिन रिलीज की गई। इस फिल्म को लगभग पूरे वर्ल्ड में 9000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया। दर्शकों, इस फिल्म को हिंदी सहित तेलुगु और तमिल में भी प्रदर्शित किया गया है। आपको बता दें, सुपरस्टार सलमान खान की Film Tiger 3 को लेकर उनके फैंस में काफ़ी उत्साह नजर आ रहा है। वो इस फिल्म का काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। आपको बता दें कि फिल्म का बजट लगभग 300 करोड़ रुपए से अधिक का है। इस फिल्म में सलमान खान के साथ साथ कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी मुख्य भूमिकाओं में नजर आ रहे हैं। दर्शकों, अब हम आपको Film Tiger 3 के तीन दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताते हैं। सलमान खान की Film Tiger 3 इस वक्त बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा रही है। फिल्म के पहले दिन की बात करें तो Film Tiger 3 ने अपने पहले दिन ही 44 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की। दूसरे दिन फिल्म ने सोमवार को लगभग उनसठ करोड़ रुपए का बिजनेस किया। दर्शकों, अगर तीसरे दिन की बात करें तो तीसरे दिन Film Tiger 3 ने मंगलवार को शानदार प्रदर्शन के साथ 42 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए। इस फिल्म ने भारत में तीन दिनों में 146 करोड़ रुपए की कमाई की है। दर्शकों, इस फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने तीन दिन में करीब 230 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है। दर्शकों, Film Tiger 3 के तीन दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तुलना अगर हम शाहरुख खान की फिल्म जवान से करें तो शाहरुख खान की फिल्म जवान का बॉक्स ऑफिस का तीन दिन का कलेक्शन 200 करोड़ से अधिक का था और फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन तीन सौ तिरासी करोड़ रुपए हो गया। दर्शकों, आपको बता दें कि Film Tiger 3 लोगों को काफ़ी पसंद आ रही है और ये फिल्म अच्छी कमाई करेगी।